Hello friends, this is Rani Gupta and welcome back to Civil Adda 247। Environment और इकोलॉजी से रिलेटेड जो घटना चक्र विशेषांक है उसके महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चन हमने इस पार्ट में लिए हैं। इसके पहले पार्ट टू और पार्ट वन अपलोड हो चुके हैं, आप उन्हें भी आप रिवाइज कर सकते हैं। तो चलिए 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन को रिवीजन करते हैं। देखिए जो पहला क्वेश्चन है एन ई ए से आशय है, तो इसका राइट आंसर है national environment authority, N E A, national environment authority. ठीक है, इसका हम यदि पुराने नाम की बात करें, मतलब पूरा नाम इसका क्या है, एन ई ए ए। ठीक है, इसका पूरा नाम क्या है, एन ई ए ए। और ये जो इसका जो गठन हुआ है, मतलब नेशनल एनवायरनमेंट अथॉरिटी का जो गठन हुआ था वो पर्यावरण मंत्रालय द्वारा किया गया था। ये किया कब गया था इसका, तो इसके लिए जो अधिनियम पारित किया गया था, राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण अधिनियम। ठीक है, राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण अधिनियम, ये पारित कब किया गया था, 1997 में। ये पारित क्यों किया गया था 1997 में, तो ध्यान रखिएगा, जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 है, उसमें जो भी प्रावधान थे, चाहे वो उद्योगों को संरक्षण करने के लिए हो, चाहे वो किसी प्रतिबंध के विषय में हो, तो इनके इसमें जो भी प्रावधान थे उनके संबंधित जो अपील है उसकी सुनवाई करने के लिए इस, इस अथॉरिटी का गठन किया गया था। क्लियर है? तो एन ई ए का गठन कौन से उसमें अधिनियम के तहत किया गया था, N E triple A nineteen ninety seven के तहत किया गया था। और हमारा जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन राइट एक्ट है वो कब पारित हुआ, तो वो हुआ था 1986 में। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा, एन ई का full form national environment authority. Next देखते हैं, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है जेनेवा में स्थित है। डब्ल्यू एम ओ मोस्टली जेनेवा में होते हैं इनसे रिलेटेड। तो जेनेवा कहाँ पे है, स्विट्जरलैंड में है जेनेवा। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है, जेनेवा में है। ये काम क्या करता है, तो जो पृथ्वी है उससे संबंधित जो भी वायुमंडल है, जो दशाएं चल रही हैं, जो पृथ्वी का व्यवहार है, जो वहाँ पे चल रहा है, उन सब का जो स्टडी करता है वो कौन करता है, डब्ल्यू एम ओ। तो मुख्यालय कहाँ पे है इसका, जेनेवा, स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यू एन ई पी का मुख्यालय कहाँ है, United Nation Environment Programme. United Nation Environment Programme, इसका मुख्यालय कहाँ पे है, नैरोबी। और नैरोबी कहाँ है, केन्या में। तो इसका मुख्यालय हो जाएगा यू एन ई पी का नैरोबी, नैरोबी केन्या। ठीक है, अच्छा इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी 1972। याद रखिएगा ये क्वेश्चन, यू एन ई पी की स्थापना 1972, इसका full form United Nation Environment Programme, और इसका जो हेड क्वार्टर है वो कहाँ पे है, नैरोबी, जो कि केन्या में। ठीक है, इतनी चीज़ें इससे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूनेप का मुख्यालय अभी आपने देखा नैरोबी केन्या में है और स्थापना कब हुई थी इसकी? 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ईपीए का फुल फॉर्म क्या है? तो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी इसका राइट आंसर है। और जो यूएन है तो अमेरिका की एक ये जो अमेरिका है उसकी एक क्या है, संघीय एजेंसी बोल सकते हैं इसको, environmental protection agency EPA. Clear है? यूके उत्तराखंड पीएससी का क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट देखते हैं, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? ग्रीन पीस इंटरनेशनल, अच्छा सबसे पहले आप जानिए कि ग्रीन पीस इंटरनेशनल है क्या। तो कभी ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है कि green peace international, green peace क्या है, आ, सरकारी संस्था है, इंटरनेशनल सरकारी संस्था है या गैर सरकारी संस्था है। तो ध्यान रखिएगा ग्रीन पीस इंटरनेशनल एक नॉन गवर्नमेंट यानी गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है, एनजीओ है ये, ठीक है ना। ग्रीन पीस क्या है? नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और किससे रिलेटेड? ये एनवायरनमेंट से संबंधित है। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? एम्स्टर्डम, जो कि नीदरलैंड में है, ध्यान रखिएगा। कहाँ पे? नीदरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ 1986 में। कब पारित हुआ भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम? 1986 में पारित हुआ। और ये यहाँ पे 2013 का क्वेश्चन आया है। तो इसके लिए हम एक काम करेंगे कि जितने भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो भी अधिनियम है लगभग हम उनको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे एक ही पेज में। मतलब हम एक ही वीडियो बनाएँगे तो उसमें जितने भी आपके एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो भी एक्ट हैं वो कब पारित हुए और उसको सीरियल वाइज हम याद करेंगे, जिससे हमें क्या होगा, आसानी होगी उसे हमें पढ़ने में। तो हम उसके लिए एक वीडियो लेकर आएँगे। तो फिलहाल यहाँ पे क्या है, नेशनल माफ़ कीजिएगा, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में पारित हुआ था संपूर्ण भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर्यावरण के परिरक्षण और संरक्षण हेतु पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भारत सरकार द्वारा कब पारित किया गया? सेम क्वेश्चन है, यूपीपीसीएस मेंस 2017 में आया था, तो ये 1986 में पारित किया गया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित वर्षों में कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ? तो ये पारित हुआ था 1986 में, अभी आपने देखा पिछली दो स्लाइड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम ईपीए एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट को अन्य किस नाम से जानते हैं? एमपीपीएससी 2013 का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर है अम्ब्रेला लेजिस्लेशन। अम्ब्रेला लेजिस्लेशन मतलब छाता विधान। तो ध्यान रखिएगा जो ईपीए है 19 पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम या पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, उसे हम किस नाम से जानते हैं? छाता विधान के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। अच्छा, ये जो 1986 हमारा पारित किया गया था एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, तो उससे याद रखिएगा कि 1972 में उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम में एक सम्मेलन हुआ था, ठीक है, स्टॉकहोम। तो वहाँ पे जो सम्मेलन हुआ था, संयुक्त राष्ट्र का जो एक प्रकार से कह सकते हैं सम्मेलन था, तो उसमें जो मानव से रिलेटेड जो भी गतिविधियाँ हैं, जो भी उनके निर्णय हैं और उनका जो भी उद्देश्य रखा गया था 1972 के स्टॉकहोम सम्मेलन में जो भी प्रावधान रखे गए थे, उन प्रावधानों को कार्यान्वित करने के लिए, संचालित करने के लिए हमें क्या लाना पड़ा था, 1986 का अधिनियम, ठीक है ना। तो आप यहाँ से याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी, ठीक है। तो इसमें क्या था कि ये अनुमोदन समिति का गठन निम्नलिखित में से किसके अधीन किया गया है? तो इसका राइट आंसर है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अधीन किया गया है, ठीक है ना। और ये जो जेनेटिक जो अप्रूवल है कमेटी है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी है, ये 22 जुलाई 2010 को एक नोटिफिकेशन पारित किया गया था सरकार द्वारा, तो उसमें इसका नाम चेंज किया गया है, ठीक है ना। इसका जो अप्रूवल कमेटी है इसका नाम चेंज किया गया है और अब इसका नाम वर्तमान में क्या रख दिया गया है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल, माफ़ कीजिएगा, अप्रेजल कमेटी, मतलब आकलन समिति, आनुवांशिक इंजीनियरिंग, आनुवांशिक इंजीनियरिंग आकलन समिति इसका नाम कर दिया गया है। कब? 2010 में बदलकर 22 जुलाई 2010 में इसका नाम चेंज कर दिया गया है और अब क्या कर दिया गया है, आकलन समिति, ठीक है। और किसके अधीन ये अब आएगा, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो 1986 है उसके तहत आएगा। इसमें हो, इसमें होगा क्या, तो जो ये है अप्रूवल कमेटी है, इसके अनुसार जो भी जीव हैं जो कि आनुवंशिकी जेनेटिक के थ्रू जेनेटिकली जो जीवों का, जो कोशिकाओं का निर्माण होगा, उनका उपयोग होगा, उनका जो आयात निर्यात इंपोर्ट एक्सपोर्ट ये सब होगा, उनका जो भंडारण होगा, तो इन सब में क्या करेगा, वे कहाँ कहाँ पर हैं, क्या करते हैं, तो इनका सबका संचालन कौन करेगी, अब ये अप्रूवल कमेटी करेगी। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है या फिर हैं, ठीक है। वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम 1986, औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। तो क्या एक और दो सही हैं, दो और तीन सही हैं, एक दो तीन सही हैं या फिर चारों सही हैं? इसमें तो ध्यान रखिएगा इसमें सभी सही हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, सभी सही हैं, ठीक है। जो पर्यावरण संरक्षण जो संतुलन है उसके संरक्षण से संबंध वन नीति और पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम 1986, जबकि औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति में भी पर्यावरणीय दृष्टिकोण को सम्मिलित किया जाता है। बिल्कुल जब हम शिक्षा नीति देखते हैं तो वहाँ पे पर्यावरण संतुलन से संबंधित होता है। औद्योगिक नीति जब भी हम कोई कोई भी इंडस्ट्रियल पॉलिसी अगर लेके आते हैं, सरकार लाती है, तो उसमें आपको पर्यावरण से रिलेटेड जो भी सही होगा उसी के लिए अप्रूवल दिया जाएगा, उसको ध्यान में रख करके ही सारे उद्योग को लगाया जाएगा। तो इन सब में पर्यावरण कहीं ना कहीं संतुलन संतुलित रहता है। पर्यावरण संरक्षण ऑब्वियस ही है और वन नीति तो पर्यावरण संतुलन के लिए बनी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चारों ऑप्शन क्या हो जाएंगे, राइट आंसर। यूपी PCS का क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं, National green tribunal NGT, national green tribunal Bharat सरकार द्वारा स्थापित किया गया है। तो इसका राइट आंसर है 2010। जेपीएससी प्रीलिम्स 2016 का क्वेश्चन है। इसके अलावा हम बता दें कि ये 2018 में 2018 में एमपीपीएससी मेंस का भी क्वेश्चन है। 2018 में एमपीपीएससी मेंस का क्वेश्चन था ये। ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी भारत सरकार द्वारा स्थापित कब किया गया है? तो ध्यान रखिएगा एनजीटी की स्थापना 2010 18 अक्टूबर 18 अक्टूबर 2010 में की गई थी। 18 अक्टूबर 2010 में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण, ठीक है, इसके तहत की गई थी। और ये काम क्या करता है? तो पर्यावरण संरक्षण, वन और जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं उनसे संबंधित जितने भी मामले होते हैं उनका निपटारा करती है कौन? एनजीटी। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखते हैं इको मार्क। अब देखिए यहाँ पे एक होता है एग मार्क होता है और एक होता है इको मार्क। एग मार्क क्या होता है आप हमें बताइएगा कमेंट सेक्शन में। देखिए इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो, इसका राइट आंसर है पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। मतलब जो भी एनवायरनमेंट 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 के लिए जो भी सेफ होगा उसको ही क्या करते हैं, इको मार्क का टैग दिया जाता है, ठीक है, इंडियन प्रोडक्ट के लिए। तो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो, हम उसे eco mark, not ego egg mark, ठीक है, इको मार्क किसको दिया जाता है? पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो उसके लिए दिया जाता है। नेक्स्ट, नगरीकरण और औद्योगिकरण हानिकारक है, संतुलित विकास के लिए हानिकारक है, पर्यावरण और पारिस्थितिकी के लिए हानिकारक है, बिल्कुल है, जैव विविधता और संरक्षण के लिए हानिकारक है, बिल्कुल है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। तो यहाँ पे जब भी नगरीकरण ज़्यादा हो जाता है या औद्योगिकरण इंडस्ट्रियलाइजेशन हो जाता है तो यहाँ पे जो संतुलित विकास है वो बाधक होता है। पर्यावरण जो इकोलॉजी है हमारी, तो वहाँ पे हम संरक्षित नहीं कर पाते हैं। उसके अलावा जो हॉट जो बायोडाइवर्सिटी है वो भी क्या हो जाती है, कहीं ना कहीं लॉस में जाती है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट के लेखक कौन है? तो हरित विकास एक रचना है, कृति है ग्रीन डेवलपमेंट, उसके लेखक कौन है? W M Adams. W M Adams, याद रखिएगा डब्ल्यू एम। और ये किससे रिलेटेड है? ग्रीन डेवलपमेंट से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्राकृतिक कृषि का अन्वेषक। प्राकृतिक कृषि का अन्वेषक मतलब यहाँ पे जो जो नेचुरल फार्मिंग है उसके खोजकर्ता कौन है, आविष्कारक कौन है, तो उनका नाम बताया है मसानोबू फुकुओका, ठीक है, जापान के हैं ये मसानोबू फुकुओका। कहाँ के हैं? Natural father of natural agriculture या natural farming Masano Masanobu Fukuoka, Japan. Next देखते हैं, पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी को किसने प्रारंभ किया था? ये भी एमपीपीएससी 2014 का क्वेश्चन है। ये ऑस्ट्रेलिया जो कंट्री है उसने प्रारंभ किया था इसको पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी। तो ध्यान रखिएगा ग्रीन आर्मी किसने स्टार्ट किया था? ऑस्ट्रेलिया। याद रखिएगा कुछ भी करके कि ऑस्ट्रेलिया में ग्रीनरी ज़्यादा है, मतलब है तो नहीं, वहाँ पे रेत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी आप याद करने के हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं कि जो ऑस्ट्रेलिया के लोग हैं या ऑस्ट्रेलिया की जो आर्मी है वो ग्रीन कलर की ड्रेस पहनती है, तो आप याद रख सकते हैं green army Australia, green army Australia. और किससे रिलेटेड है ये? एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन से। ये भी इंपॉर्टेंट है। ग्रीन आर्मी किससे संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है? एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन से। और कौन से देश ने इसको प्रारंभ किया था? तो ऑस्ट्रेलिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, पलाची माड़ा। पलाची माड़ा जो पर्यावरण की अपार क्षति के कारण चर्चा में था और ये अवस्थित है। ये 2009 काफ़ी पुराना क्वेश्चन है, उस टाइम पे एक करंट अफेयर में था, फिर भी आपको याद रखना है। पलाची माड़ा कहाँ पे? केरला में है। कहाँ पे है? केरला में है। जो दक्षिण भारतीय जो हमारे राज्य हैं, केरल, कर्नाटक जो भी हैं, तो केरल में एक पलक्कड़ जिला है। कौन सा? पलक्कड़। पलक्कड़ एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे एक छोटा सा गाँव है पलाची माड़ा, ठीक है ना। तो यहाँ पे याद रखिएगा केरला में है। नेक्स्ट है, ग्रीन वॉश इंगित करता है। ग्रीन वॉश इंगित करता है झूम कृषि की प्रोन्नति को, नदी जल के शुद्धिकरण को, हरियाली हटाने से संबंधित है ग्रीन वॉश। देखिए जैसे यहाँ पे लिखा है ग्रीन वॉश, देखिए ग्रीन वॉश कितना अलग आ, मतलब इसमें साउंड हो रहा है, ग्रीन वॉश मतलब हरियाली हटाना है ना, लेकिन इसका राइट आंसर क्या है? पर्यावरण संरक्षण का झूठा वादा करना। यूपी PCS मेंस का क्वेश्चन है ये, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पर्यावरण संरक्षण का झूठा वादा करना। जो ग्रीन वॉश है, यदि हम इसकी बात करें तो ये उस कंडीशन को दिखाता है, ग्रीन वॉश ऐसी एक कंडीशन को दिखाता है जहाँ पे कोई संगठित, अगर पर्यावरण जो प्रथा है, कोई भी प्रथा है वहाँ पे, या कोई उत्पाद है, या किसी सेवा के पर्यावरणीय जो लाभ हैं उसके बारे में लोगों को गुमराह किया जाता है, ठीक है। तो इसे हम, जैसे हम माइंड वॉश बोलते हैं ना, वैसे ये ग्रीन वॉश है कि पर्यावरण से रिलेटेड जो भी प्रथाएँ चली आ रही हैं कि ऐसा करने से ऐसा हो जाता है, ऐसा करने से ऐसा होता है, या फिर कोई प्रोडक्ट है या कुछ ऐसा जो एनवायरनमेंट के मतलब ऐसा लगता है कि हम इसका यूज़ करके हम एनवायरनमेंट को बढ़ा सकते हैं या हमें लाभ प्राप्त हो सकता है, तो ऐसे झूठे वादों को वो करके लोगों को गुमराह किया जाता है। तो ये क्या कहलाता है? ग्रीन वॉश। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसने हाल ही में हरित गृह कृषि ग्रीन हाउस फ़ार्मिंग प्रारंभ की है? अब हाल ही में यहाँ पे लिखा है तो ये 2001 और 3 का क्वेश्चन है, तो ऑब्वियस वो बहुत पुराना है, लेकिन फिर भी आप याद रखिएगा ग्रीन हाउस फ़ार्मिंग किसने स्टार्ट की थी, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। तो इसका राइट आंसर है पंजाब ने, ठीक है। पंजाब में मार्कफेड, क्या? पंजाब का मार्कफेड, पंजाब का मार्कफेड और इजराइल का सयाग, सयाग बोल सकते हैं, तो इनके बीच एक समझौता हुआ था। काहे के लिए हुआ था ये समझौता? तो पंजाब में जो हरी सब्जियां हैं, जो ग्रीन सब्जियां हैं वो इसके तहत उगाई जाने के लिए किया गया था। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन में पंजाब गेहूं के क्षेत्र में और ग्रीन हाउस जो एग्रीकल्चर है उसमें भी पंजाब है सब्जियों के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस जिस तारीख को मनाया जाता है, बहुत ही सरल क्वेश्चन है, 5 जून को मनाते हैं और ये दो बार यहाँ पे आ चुका। इसके अलावा कई बार ये क्वेश्चन पूछ चुका है, फिर भी इसे मिस्टेक हो जाती है इसमें, तो ध्यान रखिएगा। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। इसके अलावा जो पहली बार ये मनाया गया था विश्व पर्यावरण दिवस फर्स्ट टाइम, वो कब मनाया गया था? 1973 में। कब मनाया गया था? 1973 में। लेकिन जो इसकी शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? 1972। क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़िएगा कि वहाँ पे क्या पूछ रहा है। पर्यावरण दिवस की शुरुआत 1973, लेकिन पर्यावरण दिवस को मनाए जाने के लिए मतलब जो आयोजन इसका किया जाना है तो वो कौन से सम्मेलन के तहत किया गया था? तो 1972 के स्टॉकहोम सम्मेलन। अभी आपने देखा, हम पिछले एक स्लाइड में बताया था। तो स्टॉकहोम सम्मेलन 1972 में हुआ था और यहीं से विश्व पर्यावरण दिवस को 5 जून को मनाए जाने का निर्णय लिया गया था। तो पहली बार कब मनाया गया? 1973 में, याद रखिएगा इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर्या पा, पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। ये क्वेश्चन कई बार पूछ चुका है, यहाँ पे सिर्फ ए आर ओ दो हज़ार चौदह का बता रहा है, एम पी पी एस सी का भी ये क्वेश्चन है। तो पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का एक अध्ययन है, तो याद रखिएगा जो पारिस्थितिकी है वो ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका, जीव और वातावरण। जीव और वातावरण के मध्य क्या है, इसके बीच में पारस्परिक संबंधों को बताता है, ठीक है।
अच्छा, जो पारिस्थितिकी है वो है क्या? तो ये एक जीव विज्ञान की एक शाखा है, ब्रांच है, जिसमें जीव, समुदाय और जितना भी उनका वातावरण है उसके मध्य जो पारस्परिक संबंध है उनका अध्ययन कर किया जाता है, ठीक है। तो जीव और उसके जो बाहरी वातावरण के बीच कैसा संबंध है, निष्क्रिय, एक्टिव या कैसा संबंध है, इन सबको कौन बताता है? पारिस्थितिकी बताता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, जीव और वातावरण। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, ये इसका लास्ट क्वेश्चन है 25 क्वेश्चन में। पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम की संकल्पना को प्रस्तावित किया था, इकोसिस्टम की संकल्पना को प्रस्तावित किया था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, टॉन्सले ने। तो याद रखिएगा इसको कि जो पारिस्थितिकी तंत्र है, इकोसिस्टम, वो एक खुला तंत्र है। ये भी क्वेश्चन पूछता है, इकोसिस्टम कैसा तंत्र है, ओपन है, क्लोज है, कैसा है? तो याद रखिएगा ये ओपन सिस्टम है। ये पारिस्थितिकी तंत्र एक खुला तंत्र है, क्योंकि देखिए यहाँ पे ना तो एनर्जी और ना ही पदार्थ, तो इनका ना ही इनपुट होता है और ना ही आउटपुट होता है, ठीक है। तो माफ़ कीजिएगा, इनका इनपुट और आउटपुट दोनों होता है, तभी ये क्या है, खुला तंत्र है। और यदि इनका आउटपुट नहीं होता, इनपुट नहीं होता, तो फिर ये बंद, जो ऐसी क्रियाएँ होती हैं जिनमें आउटपुट और इनपुट दोनों ही नहीं होता है, तो वो किसमें, वो क्या होती हैं, बंद तंत्र के अंतर्गत होती हैं ऐसी क्रियाएं। लेकिन पारिस्थितिकी तंत्र क्या है, एक खुला तंत्र है। और इसकी जो संकल्पना दी थी वो किसने दी थी, ए जी टॉन्सले ने। ध्यान रखिएगा आप इसको। तो ये थे महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चन, और आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें। एक मिनट, एक क्वेश्चन और रह गया है यहाँ पे, मैं देख लेती हूँ इसको। लास्ट क्वेश्चन है, माफ़ कीजिएगा। पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है, पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है। तो यहाँ पे क्या है, यह एक बंद तंत्र होता है। अभी आपने पिछली स्लाइड में देखा, ये क्या है, एक ओपन सिस्टम है। पारिस्थितिकी तंत्र क्या है, एक ओपन सिस्टम है। और जो इकोसिस्टम, ये जो इकोसिस्टम है उसकी जो अवधारणा आई थी वो कब आई थी, 1935 में आई थी। कौन लेके आया था इसको, एजी टॉन्सले लेकर आए थे, ठीक है, एजी टॉन्सले लेकर आए थे। और ये पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो एक विशेष प्रकार का होता है, इसमें जैविक और अजैविक, जो बायोटिक है और जो नॉन बायोटिक है, दोनों प्रकार के इसमें घटक शामिल होते हैं। तो आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन छूट गया था। और यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।